हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका DSGuruji में। और दोस्तों, हमने आपके लिए सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम आपको बताते हैं टॉपिक वाइज कि कौन-कौन से क्वेश्चन लास्ट एग्जाम्स में रिपीट हुए। इसमें बहुत से टॉपिक्स ऐसे हैं जो हम कवर कर चुके हैं, लेकिन दोस्तों अभी भी बहुत से टॉपिक्स ऐसे हैं जिनको कवर करना बाकी है। तो दोस्तों इसी सीरीज में आज का जो अपना टॉपिक है वो है भारत की मिट्टी, सॉइल ऑफ इंडिया। इससे रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए, इन सब के बारे में जानेंगे दोस्तों। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो हर एग्जाम में रिपीट होते हैं और दोस्तों सेंट्रल लेवल के, स्टेट लेवल के हर तरह के क्वेश्चन यहाँ पर लेकर आते हैं। तो फ्रेंड्स इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप खुद से भी इसे पढ़ सकते हो। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। भारत की मिट्टी से रिलेटेड कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। निम्नलिखित राज्यों में से किसमें भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है? दोस्तों आईएएस प्री के एग्जाम का क्वेश्चन है। और दोस्तों हो सकता है हमारे राजस्थान का जो एग्जाम होता है उसमें भी ये क्वेश्चन आ जाए कि ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है। Option A Gujarat, B Haryana, C Madhya Pradesh और डी राजस्थान। तो दोस्तों ऐसा राज्य है गुजरात, जहां पर दोस्तों भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? SSC एग्जाम का क्वेश्चन है दोस्तों। और दोस्तों ये जो मिट्टी है जो भारत का सर्वाधिक क्षेत्र है उस पर जलोढ़ मृदा का विस्तार पाया जाता है। और दोस्तों जो जलोढ़ मृदा होती है वो उपजाऊ भी मानी जाती है मृदा, इसमें विभिन्न तरीके की फसलें भी उगाई जा सकती है। और दोस्तों भारत का सर्वाधिक क्षेत्र ऐसा है जहाँ पर इसी मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। इसके बाद है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? पीपीपीएससी एग्जाम का क्वेश्चन है। और दोस्तों इनके अनुसार हमारे इंडिया में आठ तरह की मृदाएं पाई जाती हैं। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कौन मृदा समूह लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर होता जा रहा है? दोस्तों ये जो है ऐसा मृदा समूह है दोस्तों जिसमें क्या है आयरन की मात्रा क्या है बहुत ज्यादा है और इसी के कारण इसकी उर्वरता कम होती जा रही है, घटती जा रही है। यहाँ पे अनुर्वर लिखा हुआ है दोस्तों, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, इसका मतलब है उर्वरता घटना। आईएएस प्री का क्वेश्चन है। और दोस्तों वो मृदा है लेटेराइट मृदा जिसमें लोहे की मात्रा पाई जाती है, मात्रा पाई जाती है और अत्यधिक मात्रा पाई जाती है जिसके कारण ये अनुर्वर होता जा रहा है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। दोस्तों BPSC एग्जाम का क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के एक बात मैं आपको बता दूं तो ये क्वेश्चन राजस्थान के एग्जाम में दो से तीन बार पूछा जा चुका है। और दोस्तों ये जो पुरानी कछारी मिट्टी है गंगा के मैदानों की, इसे बांगर कहा जाता है दोस्तों।
इसके बाद है फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेटेराइट मिट्टी का प्राधान्य है। यूपी पीसीएस प्री एग्जाम का क्वेश्चन है। और दोस्तों जो लेटेराइट मिट्टी है उसका प्राधान्य मालाबार तटीय प्रदेश में पाया जाता है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, मखरेला लेटेराइट मिट्टी किसका परिणाम होता है? SSC का क्वेश्चन है। और दोस्तों जो मखरेला है वो परिणाम होता है दोस्तों काली मिट्टी का, लेटेराइट मृदा भी इसे कहते हैं। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलोढ़ मिट्टी में जब बालू के कणों और चीका की मात्रा लगभग बराबर होती है तो उसे क्या नाम दिया जाता है? फोर्स का क्वेश्चन है दोस्तों ये। और फ्रेंड्स जब इसमें एक तो बालू के कण और चीका की मात्रा बराबर हो तो इस मिट्टी को दोस्तों दोमट मिट्टी के नाम से जाना जाता है। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट है, ग्रेनाइट और नाइस चट्टानों से किस प्रकार की मिट्टी का निर्माण होता है? RPSC का क्वेश्चन है दोस्तों ये। और ग्रेनाइट और नाइस चट्टानों से दोस्तों जो मिट्टी का निर्माण होता है वो मिट्टी होती है लाल मिट्टी। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पाई जाने वाली कौन सी मिट्टी क्रेस्टेसियस युग में दरारी उद्भेदन से निक्षेपित पदार्थों से बनी है? बीएड एग्जाम का क्वेश्चन है। और दोस्तों ये जो मिट्टी है यह है काली मिट्टी, ये दोस्तों क्रेस्टेसियस युग में दरारी उद्भेदन से निक्षेपित पदार्थों से बनी है। इसके बाद है निम्नलिखित में से किस मिट्टी के बारे में यह कहा जा सकता है कि जुताई स्वतः होती जा रही है? तो दोस्तों बीएड एग्जाम का क्वेश्चन है। और दोस्तों ये मिट्टी है काली मिट्टी, इसकी जुताई स्वतः होती रहती है। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेगुड़ मिट्टी सबसे ज्यादा है, BPSC एग्जाम का क्वेश्चन है। और दोस्तों जो रेगुड़ मिट्टी है वह सबसे ज्यादा है दोस्तों महाराष्ट्र में। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? ये जो क्वेश्चन है दोस्तों ये है जीआईसी एग्जाम का। तो दोस्तों ये मिट्टी होती है जलोढ़ मिट्टी, इसके लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है, क्योंकि जो दोस्तों इस मिट्टी की उर्वरक क्षमता होती है वो बहुत अधिक होती है, इसलिए इसके लिए उर्वरक की आवश्यकता बहुत कम होती है। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है? कांस्टेबल का क्वेश्चन है। और दोस्तों जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र में भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है वो मिट्टी है दोस्तों काली मिट्टी, ध्यान रखना है। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट है, क्षेत्रीय विस्तार और कृषि में महत्व की दृष्टि से भारतीय मिट्टियों के कितने वर्ग प्रमुख हैं? तो दोस्तों जो क्षेत्रीय विस्तार है और कृषि में जो महत्व है उसकी दृष्टि से भारतीय मिट्टियों के दोस्तों चार वर्ग एकदम प्रमुख है। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित अपरदन के प्रकारों में से किसके कारण चंबल के खंड बने हैं? SSC का एग्जाम का क्वेश्चन है। और दोस्तों ये अपरदन होता है आस्टर, जिसे सीट का अपरदन भी कहते हैं, इसी से चंबल के खंड बने हैं। इसके बाद है दोस्तों लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? जीआईसी का क्वेश्चन है। और दोस्तों जो लावा का प्रवाह है उसके से उससे जो मिट्टी निर्मित होती है दोस्तों वो होती है काली मिट्टी। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी होती है? आईटीआई एग्जाम का क्वेश्चन है। और दोस्तों जो कपास की खेती होती है उसे काली मिट्टी के लिए होती है सर्वोत्तम। और दोस्तों इसे कपासी काली मृदा भी कहा जाता है। इसके बाद है दोस्तों भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? जीआईसी एग्जाम का क्वेश्चन है। तो दोस्तों भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी है जलोढ़ मृदा। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सर्वाधिक समृद्ध मिट्टी है? फोर्स के एग्जाम का क्वेश्चन है। और दोस्तों ये मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी, ये सर्वाधिक समृद्ध मिट्टी की श्रेणी में आती है। क्यों आती है दोस्तों? क्योंकि इसी पर सबसे ज्यादा फसलें उगाई जा सकती है। तो दोस्तों आज इस रिपीटेड क्वेश्चंस की सीरीज में इतना ही। बाकी जानकारी के लिए आप DSGuruji के साथ जुड़े रहें। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस पर लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। और दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे चैनल DSGuruji को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हर तरह का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much, thanks for watching.